मुख्यमंत्री श्री चौहान ने बरगद, नीम और केसिया के पौधे रोपे। गुलमोहर भगिनी मंडल के पदाधिकारी भी पौधारोपण और श्रमदान में हुए शामिल। प्रधानमंत्री मोदी ने दी ईद उल अज़हा की बधाई। अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर दिखा जवानों के बीच सौहार्दपूर्ण माहौल। भारत और पाकिस्तान के सैनिकों ने ईद उल ज़ुहा के मौके पर एक दूसरे को मिठाइयां बांटी और शुभकामनाएं दी। इस दौरान काफी सौहार्दपूर्ण और दोस्ताना माहौल बना। बीएसएफ की तरफ से जारी की गई प्रेस विज्ञप्ति में यह जानकारी दी गई है। मोबाइल जर्नलिज्म पर युवाओं की राय, जलवायु परिवर्तन और प्रभावों के विषय में जानकारी मिली। कार्यशाला में जलवायु परिवर्तन और मोबाइल जर्नलिज्म पर युवाओं ने अपनी राय साझा की। शारदा यूनिवर्सिटी से पत्रकारिता की पढ़ाई कर रहे विवेक बताते हैं कि इस कार्यशाला से उन्हें जलवायु परिवर्तन और उससे होने वाले प्रभावों के विषय में जानकारी मिली। भगवान शिव और पार्वती बन नुक्कड़ नाटक कर रहे कलाकारों पर एफआईआर दर्ज। भाजपा कार्यकर्ता ने कहा, दोनों कलाकारों ने भगवान शिव और देवी पार्वती के रूप में कपड़े पहने हुए थे। उन्होंने कहा, यदि आप विरोध करना चाहते हैं तो बैठो और करो, हम देवताओं के रूप में तैयार होने के उनके कृत्य का समर्थन नहीं करते हैं। संसद में मानसून सत्र में फैमिली कोर्ट बिल 2022 लाए जाने की संभावना। आधिकारिक सूत्रों ने कहा कि कानूनी कठिनाई को दूर करने के लिए सरकार हिमाचल प्रदेश और नागालैंड की पारिवारिक अदालतों में न्यायिक अधिकारियों और अदालत के कर्मचारियों की नियुक्ति को मान्य करने में मदद करने के लिए एक विधेयक ला रही है। कश्न में राष्ट्रपति राजपक्षे, गैस वितरण का दिया आदेश। सर्वदलीय सरकार के गठन के लिए विपक्षी दलों की बैठक जल्द। पीएम विक्रमसिंघे ने किया इस्तीफे का ऐलान, सर्वदलीय सरकार का रास्ता साफ। बारह जुलाई को होगा शिंजो आबे का अंतिम संस्कार, श्रद्धांजलि देने जापान जाएंगे अमेरिकी विदेश मंत्री। नासा में दिखाई अंतरिक्ष की सबसे गहरी खूबसूरत तस्वीर, टेलीस्कोप से किया गया कैप्चर। अमेरिका ने चीन पर साधा निशाना, कहा रूस का साथ देकर ड्रैगन ने दांव पर लगाई वैश्विक व्यवस्था। ऐसी ही डेली अपडेट्स के लिए देखते रहिए news digest metromirror dot com.